मैं अंजुल अग्रवाल SARV EDUCATION से। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि Production Possibility Curve यानी कि PPC क्या होता है। Production Possibility Curve समझने से पहले हम समझते हैं कि प्रोडक्शन क्या होता है। प्रोडक्शन यानी कि जब भी हम कुछ रिसोर्सेज को यूज़ करके कुछ आउटकम जनरेट करते हैं। जैसे कि मैं अपना टाइम यूज़ करके ये वीडियो बना रही हूँ, आप अपना टाइम यूज़ करके क्या क्या करते हैं, स्कूल जाते हैं, खाना खाते हैं, खेलने जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, यूट्यूब देखते हैं। इसी तरीके से एक फार्मर एक पीस ऑफ लैंड को यूज़ करके कुछ ग्रो करता है, वीट ग्रो करता है, बैंगन ग्रो करता है, आलू ग्रो करता है। तो यहाँ पे सब केसेस में क्या हो रहा है, हम कुछ रिसोर्सेज यूज़ कर रहे हैं। मैंने दिन यूज़ किया, आपने दिन यूज़ किया, एक फार्मर ने पीस ऑफ लैंड यूज़ किया, कुछ ना कुछ रिसोर्सेज यूज़ करके कुछ आउटकम जनरेट हो रहा है। इसे हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्शन। क्या? जब हम कुछ यूज़ करके कुछ आउटकम जनरेट कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा शब्द क्या है, पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी यानी कि किसी चीज़ के चांसेस। जब हम Production पॉसिबिलिटी बोल रहे हैं तो हम क्या समझते हैं कि प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी क्या है, कितना प्रोडक्शन पॉसिबल है। तो अब Economics में Production पॉसिबिलिटी का क्या मतलब है? Economics में भी Production पॉसिबिलिटी हमें यही दिखाएगी कि हम रिसोर्सेज को यूज करके मैक्सिमम कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं। लेकिन PPC की क्या ज़रूरत है? PPC क्या शो कर रही है हमें? PPC हमें दिखाएगी कि जब हम एक गुड का प्रोडक्शन कर रहे हैं गिवन रिसोर्सेज को यूज़ करके, हम जब उस गुड के प्रोडक्शन से दूसरे गुड की प्रोडक्शन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तब हमारे पास पॉसिबल आउटकम्स क्या हैं। देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। ये पीस ऑफ लैंड है, इस सारे लैंड पे रहीम सिंह क्या उगा रहा था, वीट उगा रहा था। लेकिन रहीम सिंह ने सोचा कि यार रैडिश यानी कि मूली उगा के हमें ज़्यादा प्रॉफिट होगा, तो मूली उगानी चाहिए। तो रहीम सिंह ने क्या किया, इस पूरे लैंड में से इतने हिस्से में मूली उगाना शुरू किया। अब देखो, आप कहोगे कि सारे पे मूली उगाओ, को-, कोई भी काम हम ऐसे नहीं शिफ्ट कर सकते ना। अभी रहीम को मूली उगानी आती का है, रहीम काम कर करके सीखेगा। तो उसने पहले क्या किया, पूरी लैंड में से इतना एरिया निकाल लिया। यहाँ पे भी वीट ही उग रही थी ना पहले, वीट का इतना एरिया कम करके वो एरिया किसको दे दिया, रेडिश को। अगली बार क्या किया, थोड़ा और बढ़ा दिया, फिर धीरे धीरे रेडिश पे शिफ्ट हो गया। अब PPC हमें यही पढ़ाएगा कि जब आप एक गुड से दूसरे गुड पे शिफ्ट होते हो तो आपके पास क्या-क्या पॉसिबल आउटकम्स है।
हाँ, कि आप किन कॉम्बिनेशंस में उन गुड्स को प्रोड्यूस कर सकते हो, क्योंकि देखो रिसोर्स तो वही है ना, रहीम सिंह के पास लैंड तो वन एकड़ ही है ना, अब चाहे वो उसमें मूली उगाए चाहे वो उसमें गेहूं उगाए वीट उगाए, है ना, तो उस वन एकड़ लैंड को, उस गिवन रिसोर्स को वो किस कॉम्बिनेशंस में यूज कर सकता है, एक काम से दूसरे काम की ओर, एक चीज की प्रोडक्शन से दूसरे चीज की प्रोडक्शन पे वो किस तरीके से शिफ्ट करता है, PPC हमें ये शो करता है। तो अब हमें पता लगा कि PPC Economics में क्या है, Production Possibility Curve. अब है तो कर्व यानी कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ना, यानी कि हमें जो हमने अभी प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी की कॉम्बिनेशन सबकी बात की, ये शिफ्ट की बात की, ये हमें कैसे शो करना है, ग्राफिकली शो करना है। ग्राफिकली कैसे शो करेंगे अभी देख लेते हैं। ये देखो हमारा रहीम सिंह का टेबल क्या कह रहा है, रहीम सिंह पहले 90 क्विंटल्स वीट उगा रहा था और कुछ भी रेडिश नहीं उगा रहा था, जीरो क्विंटल्स। फिर वो शिफ्ट हो गया 90 क्विंटल से 70 क्विंटल, उसने रिड्यूस कर दिए वीट का प्रोडक्शन और रेडिश को वो एरिया दे दिया जो कि वो वीट के लिए यूज कर रहा था। क्या कितने रेडिश प्रोड्यूस हुए, 20 क्विंटल्स। और मूव किया उसने 70 क्विंटल्स टू 40 क्विंटल्स और रिड्यूस कर दिया, रेडिश इंक्रीज हुए 20 क्विंटल्स टू 30 क्विंटल्स। फिर वो और मूव किया उसने, वीट उगाना बंद ही कर दिया, 40 क्विंटल्स टू 0 क्विंटल्स और रेडिश हमारा इंक्रीज होके 30 क्विंटल्स टू 40 क्विंटल्स चला गया। इन्हीं पॉइंट्स को अगर हम ग्राफ पे लोकेट करें तो हमारा ग्राफ कुछ इस तरीके से दिखेगा। इस शेप में हमारा ग्राफ रेडी हो चुका है। इस ग्राफ में ये जो लाइन आप देख पा रहे हैं इसको हम बोलते हैं PPC की बाउंड्री लाइन। इसका सिग्निफिकेंस क्या है कि इस बाउंड्री लाइन पे जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, जितने भी कॉम्बिनेशंस में प्रोडक्शन हो रहा है, वो कॉम्बिनेशन में हम जो हमारा रिसोर्स है उसको पूरा यूटिलाइज कर रहे हैं। यानी कि जो वन एकड़ लैंड है, चाहे आप इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन उठा के प्रोडक्शन करें, आपका वन एकड़ लैंड फुली यूटिलाइज हो रहा है। अब हम PPC का डेफिनेशन पढ़ लें। It is the alternate possibility of producing two goods, यानी कि आप एक गुड की प्रोडक्शन से दूसरे गुड की प्रोडक्शन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। It is the alternate possibility of producing two goods with given technology and given resources, यानी कि आज के टाइम में आपके पास जो रिसोर्सेज है, जो टेक्नोलॉजीज है, उनको लेकर आप जब एक गुड की प्रोडक्शन से दूसरे गुड की प्रोडक्शन की तरफ शिफ्ट हो रहे हो, उसमें आपके पास जो भी कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं, ऑल्टरनेटिव्स बन रहे हैं, उनको हमें कौन शो करता है? PPC, यानी कि Production Possibility Curve. यहाँ तक हम समझ गए। अब PPC के कुछ अजम्पशंस हैं, हम अभी डिस्कस कर चुके, एक बार फॉर्मली पढ़ लेते हैं क्या अजम्पशंस हैं। PPC will have only two goods. हाँ, जब भी आप एक चीज़ का प्रोडक्शन कर रहे हो रिसोर्सेज को यूज़ करके, तब आप उससे दूसरे चीज़ की प्रोडक्शन की तरफ शिफ्ट करते हो। तो ये हमारा अजम्पशन है कि PPC में दो ही गुड्स होंगे। नेक्स्ट हमारा अजम्पशन क्या है? The given resources are constant, यानी कि जो आपको रिसोर्सेज दिए हुए हैं आप ये मान के चलते हो कि वो रिसोर्सेज ना इंक्रीज होंगे ना डिक्रीज होंगे। देखिए लॉन्ग रन में चीज़ें बदल सकती हैं, हो सकता है आज से दस साल बाद फार्मर के पास इतना पैसा आ जाए कि वो एक एकड़ ज़मीन और ख़रीद ले, लेकिन आज के टाइम में फार्मर की प्रोडक्टिविटी पता करने के लिए, प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी पता करने के लिए हम क्या मान के चलेंगे कि उसका जो रिसोर्स है वो कांस्टेंट रहेगा, यानी कि वन एकड़ लैंड ही रहेगा। कोई भी रिसोर्स है हम उसे कांस्टेंट मान के चलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या पॉइंट है? The given technology is constant, यानी कि जो भी प्रोडक्शन की टेक्निक हम फिलहाल मानकर चल रहे हैं कि इस टाइम पे अवेलेबल है, हम उसको भी कांस्टेंट लेके चलते हैं। अब टेक्निक का क्या है, टेक्निक बेटर हो सकती है फ्यूचर में, लेकिन अभी की प्रोडक्शन पता करने के लिए हम अज्यूम कर लेते हैं कि जो हमारी टेक्निक है वो भी कांस्टेंट रहेगी। अब हमने जो ये चीज़ें अज्यूम की हैं इन्हें ब्रेक कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप बोलिए कि रिसोर्सेज यार पहले हमारे पास जो कोल के लिए माइंस थी वो एक ही थी, अब हमने चार और नई कोल माइंस डिस्कवर कर ली। इस केस में आपके रिसोर्सेज क्या हो गए, इंक्रीज हो गए। तो अब आप क्या करेंगे, आपकी जो Production Possibility Curve है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, आपकी प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? क्यों नहीं बढ़ेगी? ये देखो, आप जब एक माइन के कोल को यूज़ करके एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे थे तब आपके पास कुछ कॉम्बिनेशंस थे, लेकिन अब वो एनर्जी का सोर्स ही बड़ा हो गया, तो आपके जो कॉम्बिनेशंस हैं वो भी बेटर हो जाएंगे। आपका जो PPC का कर्व है वो क्या, क्या मूवमेंट शो करेगा, देखो वो फॉरवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। हाँ, अगर हमारे रिसोर्सेज इंक्रीज होते हैं तो हमारा PPC फॉरवर्ड शिफ्ट कर जाता है, अपवर्ड शिफ्ट कर जाता है। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल कि जो कोल माइन थी उसकी प्रोडक्टिविटी कम हो गई, आप इतना उसमें से कोल ऑलरेडी निकाल चुके हो कि अब उसने कोल प्रोड्यूस करना कम कर दिया, इस केस में आपके रिसोर्सेज कम हो गए। तो जब रिसोर्सेज ही कम हो गए, सोर्स ऑफ एनर्जी कम हो गया, तो आपकी PPC का क्या होगा, आपकी PPC पे जो आप कॉम्बिनेशंस बना पा रहे थे अब आप उससे बैकवर्ड शिफ्ट कर जाओगे। आपकी PPC कैसी दिखेगी, कुछ इस तरीके से दिखेगी, ये शिफ्ट आ जाएगा उसमें बैकवर्ड। अच्छा, ये तो बात हो गई रिसोर्सेज की। What about technology? Technology हर दिन बेटर हो रही है, तो लॉन्ग रन में क्या होगा, फॉर एग्जांपल कि आपकी जो दो गुड्स हैं यहाँ पर, उनमें से किसी एक गुड की प्रोडक्शन की टेक्निक यानी कि टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई, बेटर हो गई, अब आप ज़्यादा प्रोडक्शन कर पा रहे हो बिकॉज ऑफ द टेक्नोलॉजी, तो उस गुड की प्रोडक्शन बढ़ जाएगी, तो वो हमारा PPC किस तरीके से दिखेगा, इस तरीके से। अज्यूम करते हैं कि गुड वाई की टेक्नोलॉजी गुड वाई को प्रोड्यूस करने की बेटर हो गई, तो हमारा जो PPC है वो वाई गुड के लिए बेटर हो जाएगा, वाई गुड की प्रोडक्शन बेटर हो जाएगी। सिमिलरली फॉर एक्स, अगर हमारे पास वाई की टेक्नोलॉजी कांस्टेंट है लेकिन एक्स को प्रोड्यूस करने की टेक्नोलॉजी बेटर हो गई, तो हमारा जो PPC है वो एक्स के लिए फॉरवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि उसकी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी बेटर हो जाएगी। अच्छा, अगर ऐसा हो जाए कि हमारा जो गुड एक्स है और जो गुड वाई है दोनों को प्रोड्यूस करने की टेक्नोलॉजी बहुत बेटर हो जाए, तो हमारा PPC ओवरऑल ही फॉरवर्ड अपवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। ये हम सारे सिनेरियो समझ लिए कि हमारी PPC किन सिचुएशंस में मूव हो सकती है, PPC भी समझ लिए और ये भी समझ लिए कि PPC की अजम्पशंस क्या होती हैं। होप आपको ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे कि यही PPC से रिलेटेड ही अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यानी कि मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है। तब तक के लिए stay tuned, have a good day.